आ, सरकार की एक ये सोच हो सकती है आ, इस बात को लेकर कि आ, हमारे जितने भी स्वतंत्रता सेनानी थे या फिर मैं कहूँ गांधी से लेकर नेहरू तक और कहते हैं विदेशी शिक्षा मुझे रैम्जे मेक्डोनाल्ड का एक कथन याद आता है जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे कि ब्रिटेन की एक लाइब्रेरी का तहखाना भारत के संपूर्ण ज्ञान के बराबर है। यानी कि इतना आ, सोचते हैं वो लोग यूरोप के देशों की अगर मैं बात करूँ यानी कि हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है वो उसको एक कबाड़ खाना मानते हैं यानी कहते हैं कि रद्दी कागज़। और ये रैमजे मैकडोनाल्ड का जो ये कथन है ये इसमें मील का पत्थर है। तो कहीं ऐसी सोच हो कि वो लोग कहीं ज़्यादा उनकी जो शिक्षा व्यवस्था है हमसे कहीं ज़्यादा बेहतर है तो बाहर की जब विश्वविद्यालय हमारे देश में आएंगे तो हमारे जो विश्वविद्यालय क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मानकों पर जब रैंकिंग निकाली जाती है तो हमारे टॉप हंड्रेड टॉप पाँच सौ में हमारा कोई भी संस्थान नहीं आ पाता है। ये एक बड़ी खामी है हमारी शिक्षा व्यवस्था की। तो हमारे देश की सरकार की ये सोच हो सकती है कि जब विदेशी विश्वविद्यालय हमारे देश आएंगे तो शायद एक अच्छा एनवायरनमेंट तैयार हो और उनकी क्या शिक्षा नीति है, किस तरह से वो विश्वविद्यालय काम करते हैं, किस तरह से शोध कर करते हैं, तो शायद ये एक बड़ा फ़ायदा हो सकता है कि हमारे विश्वविद्यालय उनसे कुछ सीखें।
या देखो लोकेन जी, दो तीन बातें आपने इसमें उठा दी। पहली बात तो मैं मैकडोनाल्ड के आधार पर आपको ये कहना चाहता हूँ, उसका जवाब तो महात्मा गांधी दे चुके थे। महात्मा गांधी ने उसी पश्चिमी शिक्षा व्यवस्था में शिक्षा पाई थी और वहाँ पर रहे थे वर्षों इंग्लैंड में, और उन्होंने बाद में कहा था कि ये जो शिक्षा व्यवस्था है ये पागलों की है और इस शिक्षा व्यवस्था को आगे चल करके बिल्कुल आ, हमें भारत को मुक्त हो जाना चाहिए। अगर भारत की चपेट में आएगा तो जैसे ये बर्बाद हैं, भारत भी बर्बाद होगा, और आज हम उसी दिशा में बर्बाद हो रहे हैं। तो ये तो मैकडोनाल्ड का जो जवाब है वो महात्मा गांधी दे चुके हैं हिंद स्वराज में उन्नीस सौ नौ में ही।